तो फ्रेंड जैसा कि आपने पार्ट बंड में देखा एक गाउं के लगी सेर के लिखके से बत्तमीजी करती है और सेर के लिखका उसमेटी भी पहले रखती है फिर आगे आपको देख सकते हूँ अगर मैं ममी से डारेक्ट स्यादी के लिए बात करूँ गात तो ममी बोलेगी तुछ कुछ ऐसा करता हूँ कि ममी शादी कराने के लिए मतबूर हो जई तु मिल क्या और वेटा अरे यार मम्मी को किसने बताया कि मैं लड़की से मिलके आया हूँ बेटा किसकी यादो मखो गया मम्मी किसी से नहीं पर आपको किसने बताया कि मैं मिलकर आया हूँ अरे बेटा तो इतो बता का गया था मैं अपने दोस्त से मिलने जा रहा हूँ अच्छा आनन्द से हाँ हाँ मम्मी मैं मिल भी आया और बहुत आनन्द भी ले आया है अच्छा मम्मी मुझे खाना ले आओ ले का आती हूं बेटा बेड़ जा मिल के जुदाब होने से दिल क्यों डरता है खोने से मिल के जुदाब होने से दिल क्यों डरता है मम्मी इसमें तो नमकी नहीं है लाती हूं बेटा ठीक है ले आओ यह ले बेटा मम्मी आप भी कुछ न कुछ बोले जाते हो बेटा क्या रहे गया एग लास पाने लेकर आना बेटा अपने आप लेकर पीले मम्मी आप क्या बात कर रहे हो बेटा तेर को पताता है मेरे को बड़ा पा गया फिर भी मेरे को प्रेजान कर रहा है मम्मी आपको इतना तो करना पड़ेगा कखाना तो कम से कम खिलाना ही पड़ेगा बेटा ऐसा है तो कहन फिलाने वालिया ने मतलब यह है बेटा तो अपनी साधी कर ले सही में क्या दिखा रहे है यह ॉहो एक सकील यह हुआ लड़ miraci जल्दी कर ले साधी ठीक मम्मी मैं लेकर आता हूँ प्रुको तुम से ही में हो और के तुम सपना समझ रही थे यह हकीकत है आओ बेटो अचे बिताओ जो लड़की दिखने के तुम पसंद आगी अपने मुमी को मेरी पसंद जो थी पसंद तो आनी थी यह लो मुमी ठागरो यार बदलना जाना मौसं की तरह मेरे प्यार बदलना जाना मौसं इचे शादी में तो बुलाओ गे हैं? हाँ हाँ बिलकुल बुलाओ गुआ चलो ठीक है मुझे घर बेजाने और मैं कितने दिनों के बाद आ जाया हूँ और आप इतनी जल्दी जा रहे हो सारी बाबु तुम ही लेटा है हूँ मैं तो बहुत दिनों से तुमारा इंतिजार कर गेती ठीक है मैं चलो ठीक है अरे रुको तो बुको अगर तुम ही मुझसे दूर जाओगी तो मैं शादी किसे गरूँगा अच्छा तुम जिस लड़की बात करने गए थे वो मैं ही थी येस मेडम मैं कितनी पागल हु ना तुम्हारी बात ही नहीं समझ पाई अब ये बताओ अब ये तो बता दो मुझसे शादी करोगी अब यार पंदरा मिनट हो चुकी है मैं पता नहीं कहा है मैं इतनी देर से इंतजार कर रहा हूं और ये बेचारा फूल तो सेड ये भी मुर जा गया कहां तुम ये आपके लिए तैंक्यू चलो अब तुम्हारे गरवालों से बात करते हैं मेरा कोई नहीं है मैं अनाथ हूं अरे ऐसी कोई बात नहीं है आद से मैं तुम्हार हूं और तुम मेरी पुजा इंसे मिलो ये है हमारे मम्मी कैसे हो बेटा बैठो बेटा पुजा पुजा तुझे सोचता हूं मैं शाम उसुभा इस स्यादा तुझे और चाहूं तो क्या तेरे ही ख्यालों में डूबारा इस स्यादा तुझे रून झाल